इस कारिक्रम के पुर्म्यार जग हैं शेलेश कुमार जैन अर्चना शेलेश कुमार जैन आधित्या आर्या जैन तुमसर महराश्ट्र। जैजिन बंदू समीचिन विकल्पों का समयक समाधान इस कारिक्रम में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आचरी भगवन गुरुवर्शी विशुद्व सागाजी महराज के स्वरिणिम जन्मजैनती की उपलक्ष में ये कारिक्रम का आगाज हुआ था। बहुत चर्चित कारिक्रम समयक समाधान पारस टीवी चैनल में प्रसारीत हो रहा है और इसके कारण से ही देश विदेश विविन्द परांतों में जो श्रावगण इसका लाब ले रहा है और उसके माध्यम से जो अपने मन की तिमिर या मन की जो विकल्प है उसको शान्त कती परदान करने का अनुरोद करता हूं नमस्तू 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 समीचिन विकल्प हमें यहां प्रती दिन प्राप्त हो रहे हैं और परमपूज मुनिसरी उनका आगमुक्त विदी से हम सबको सम्मिक समाधान परदान कर रहे हैं प्रारम करते हैं आज का सम्मिक समाधा और आज का पहला विकल्प बानपूर उत्रप्रदेश से स्रीमती प्रग्या चौधरी यूग कि अपना समीचिन में कल्प परम पूझ मुने स्री के समख्षर रपने मेराजी के चैड़ों में ती बार नमुस्तु मेराजी नमुस्तु मेरा प्रदश्न है कि ती थंकर की समुस विराजमान होते हैं बहुत अच्छी बात यहांपर यह समझना जीवों में यह भ्रम होता है कि तिर्थंकर भगवान के समोशर्ण में मात्र वेही केवली भगवान होते है पर ऐसा नहीं है तिर्थंकर भगवान के शिश्च रूप जिन्होंने तिर्थंकर भगवान को अपना गुरू सुई कारा है उनका शिश्चत्व प्राप्त किया है ऐसे इतना होता है जैसे वर्तमान में भी आपको देखने में मिलता है कि एक ही संग में आचार उपा धैर साधू तीनों होते हैं पर तीनों का स्थान भले ही एक मंच एक कमरे में हैं पर उनका स्थान निर्धारित हुआ करता है आचेर परमेष्ठी उच्चासन पे उससे नीचे उपात है साधू, एलक, शुलक, आदी जैसा क्रम हमारे यहां वरतमान में दिखाई देता है बिल्कुल वैसा ही क्रम वहाँ पर कोठों में हुआ करता है अंतर इतना है अवधी ग्यानी, मनपरिय ग्यानी, सामानने रिधिधारी, सामानने मुनिराज इनसे हटकर उसी कोठे में जो केवली भगवान होते है जिसे हम सामानने केवली कहते हैं वह सामानने केवली मात्र उन्हीं कोठों में उनसे अधर में हुआ करते हैं अगर वे समतल भूमी में बाकी सभी मनिराज अवधी ग्यानियादी बैट रहे हैं तो उससे कुछ ओचाई पर वे सामाने केवली भगवान उनकी कोठ का जो निर्धारित स्थान होता है उसी स्थान के बिलकुल थोड़ा सा उपर की तरफ अधर में वे सामाने केवली मनिराज विराजमान होते है पुराणों में जैसे 24 तिर्थंकर पुराणों में भी या आधी पुराण आधी अनेक ग्रंतों में आचर भगवन्तों ने प्रतिक वरत्मान के तिर्थंकर के प्रतिक उन समोशन की व्याख्या करते हुए कितने सामाने केवली थे कितने आवधी ग्यान मुनिराज थे, कितने मनपरिय ग्यानी, कितने रितिधारी, कितने सामान ने मुनिराज आदी सबका विस्तरित रूप से व्याख्यान किया है और वही पर यह भी उलेक किया है कि यह जो सामान ने केवली वहाँ पर समोशन में भगवान की दिवित्वनी सुन्ने के लिए पहु सभा होती है उनमें से एक जो मुनिराज की सभा है उसके उपर याने अधर में वह आउधी याने मुनिराज विराजमान होते है यही आपके लिए सब्मेख समय था पंडित अंसुल पार्स सास्त्री दिल्ली से परंपूज मुनिश्री के चरणों में कोटी-कोटी नमोस्तु निविर्द करते हुए अपना समीचिन विकल प्रक्षण हैं कि महराजी बरतमान समय में विबाह पद्धती में एक अजीब सा परिवर्थन देखने में आ रहा है। अनेक नामों से विबाह की पद्धतियां प्रचलित हो रही हैं। कहीं संगीत में फेरे हो रहे हैं। कहीं फेरे पढ़ने के वाद बरमाला आदी का कारक्रम होता है। तो क्या आगव प्रक्षपिदी से यह सही है। हमारे समेचिन विकल्प का समेख समाधान करने के उनकों करें। नमोस्तु माला जी नमोस्तु। आधिपुराण आदी के निमित्त से आचर भगवन्त ने जो एक स्रावक उचित क्रिया है। उन त्रेपन क्रियाओं का बहुत विस्तार से हम स्रावकों के लिए और साधु वर्ग के लिए विस्तार से व्याख्यान दिया है। और उस व्याख्यान करते समय विवाह आदी के भी प्राणी ग्रहन विवाह आदी के निमित्त से भी जो जैसी क्रिया होनी आवश्यक है उसका व्याख्यान ग्रंथों में प्राप्थ होता है, आगम में प्राप्थ होता है। वर्त्वान में भौतिकता के चकाचौन में या अन्य किसी प्रकार से समझ लेना, जीव जो अनेक अनेक प्रकार से उन विवाह पधतियों को संबन कर रहा है, उसका उल्लेख किंचित भी किसी आगम गरंथ में नहीं होता। मात्र दिखावे के चक्कर में व्यक्ती आज बहुत कुछ बातों को भोल चुका है, चाहे वह संगित में फेरे हो या फेरों के पहले वर्माला बाद में सुभे कुछ कर लिया, फिर रात को कुछ हो रहा है, ये किंचित भी आगम में वर्णित व्यवस्थाय नहीं है। पर जो और भी वर्तमान में ऐसी बहुत सारी विवाह पद्धती प्रारंब हो रही है, वह तिर्थंकर भगवान के वाणी में उसका वर्णन गिंचित भी प्राप्त नहीं होता। चाहे वह कितना ही बड़ा व्यक्ति क्यों नहीं हो, वह चक्रवर्थी भी क्यों नहीं हो, पर तिर्थंकर के वाणी से बड़ा वह चक्रवर्थी नहीं होता। और इसलिए जो आगम में व्यवस्था बताई गई है विवाह पद्धती की बिलकुल उन्हीं पद्धतियों के अनुसार ही हमें वह स्रावकों को संसकार आदी देने की आवश्चता है पर सबसे बड़ी बात तो पंडीजी में आपे के लिए कह रहा हूं कि आपको ही यह जैस जैसे ही समाज थोड़ा सा लोभ देती है आप ही स्वयम उन सभी क्रियाओं को करने के लिए प्रवरुत हो जाते हो अगर आप जैसे ही सभी विद्वान दिनने कर ले कि हम आगम के विरुद्ध इन क्रियाओं को नहीं करेंगे तो श्रावक समाज तो बेचारी भोली भाली ह आप या आप जैसे विशिष्ट लोग जो जैसा कहेंगे वो उसके हिसाब से करते रहेंगे इसलिए बहुत अच्छी बात तो यहीं है कि कुछ विशिष्ट लोग अपना लोभ छोड़ दे और वे ही कह दे कि आगम में ऐसी क्रियाओं नहीं है तो उस लोभ को छोड़ते तो वह बास्तों में आपके लिए भी और उन पंडित विद्वानों के लिए भी जो उन क्रियाओं को कर रहे है वह परिपूर्ण रूप से जीवन में या आने वाले समय में कुछ पुन्य का वर्धन करने वाली हो सकती है अन्यता नहीं हो सकती यह बात भी पंडित जी दूसरा वकिल और तीसरा पंडित प्रतिष्ठाचार आगम के अनुसार अगर क्रियाए नहीं करता है तो उनकी लिए सीधा आचर भगवन लिखते है वह नरक की व्यवस्था बना रहे है इसलिए बहुत अच्छी बात तो यही है कि अगर आप ही समझ जा तो किंचिद भी क नर्गल क्रियाए हो रही है वह आगम के अनुरूप नहीं है चाहे जिनवानी हो गुरू की भोटो हो भगवान की वेदी हो वहां पर किंचिद भी आचर भगवन तो ने वह वैवाहिक संबंदों को करने का किंचिद भी व्याख्यान नहीं किया आज तो साक्षात भगवान के मंदिर वेदी आदी में भी आपको वह सम्मेलन आदी की सूचनाएं उनके स्टीकर आदी प्राप्त होते हैं वह भी किंचिद भी योग के नहीं है जहां भले ही आचर भगवन तो ने या तिर्थंकर भगवान ने चार प्रकार के पुरुशार्थ की बात की है ये भी भी कार किया है पर इसका अर्थ ये नहीं है कि हम धर्म पुरुशार्थ के स्थान पर अपना काम पुरुशार्थ प्रारंबर करें सबका स्थान निर्धारित किया गया है और जिसका जैसा स्थान है उसको उसी स्थान पर करने की आवश्यक्ता है उसकी मर्यादा होती है और प्रत्यक स्थान की प्रत्यक पुर्शार्थ की जो मर्यादा कही है उस मर्यादा के अनुसार अगर हम जिएंगे तो नियम से हमारा कल्याण होगा अन्यथा उन स्थानों में उन पुर्शार्थों में हम एकत्री करण करेंगे तो संकर नाम का दोश आ जाएगा और संकर नाम के दोस्ते सभी हमारा ग्यान, क्रिया, चारित्र, नश्ट हो जाएगा इसलिए आपके लिए यही सम्मेक समाधान है जहां तपको मोक्ष का कारण कहा या तपसा निर्जराष्च ऐसा सूत्र देते हुए आचर भग्वंत उमास्वामि महाराज ने कर्मों के निर्जरा करते हुए मोक्ष को प्रदान करने वाली बहिरंग अंतरंग तपकी भूमे का बताई है वही पर बाल तपको आचर भग्वंत देवगती का कारण कहते हुए देवगती के आसरों का साधन कहते हुए संसार का ही कारण कहरे उनमें से ये बात हमें समझने योग्य होगी जहां आचर भग्वंत बारा प्रकार के अंतरंग बहिरंग तपों को कहते है वहाँ पर यह स्पष्ट बात समझने युग है कि वहाँ सम्मेंग दर्शन के साथ किया हुआ तब ही स्रद्धा से या देवशास गुरू पर विश्वास समर्पन से किया हुआ अंतरंग बहीरंग तब निर्जरा करते हुए मोक्ष को प्रदान करने वाला हुगा अगर तब करते समय किंचिद भी उस तब के प्रती सच्चे देवशास गुरू के प्रती श्रद्धा नहीं है उस श्रद्धा के अभाव में विश्वास समर्पन के अभाव में व्यक्ति जो भी तब करता है वह बाल तब के श्रेडी में आता है या स्पष्ट ही कह दे तो मिध्यात के साथ किया गया अंतरंग बहिरंग तप नियम से नियम से बाल तप के कोटी में आने के कारण से वह संसार वृधि का ही कारण है और जो सम्मेंग दर्शन से किया हुआ भले ही छोटा सा तप के उना हो वह नियम से मोक्षक और निरिजरा क के लिए साधन बन सकता है आवश्यक्ता प्रत्य की है प्रत्य जिस प्रकार से होगा सम्में या मिथ्यात बिल्कुल वैसा ही वह तप निर्जरा के लिए या आश्रोवंध के लिए कार्यकारी होता जैसे ग्यान वही है पर सम्में दर्शन के साथ ग्यान होगा तो वह सम्में ग्यान होगा और मिथ्या तरशन के साथ याने अतत्वों पर स्रथान होने से जो ग्यान होता है वह मिथ्या ग्यान होता है बिलकुल वैसे ही तप वही है अंशन अमो दर्य वृत्ति पर संख्यात अंतरंग बहियंग तप वही होने पर भी मात्र और मात्र साथ तत्वों पर तो हमारा श्रद्धान अश्रद्धान है उसके निमित्त से ही जीव सम्मेक तप को या बाल तप को प्राप्त करता है सम्मेक तप से कर्मों के निरजरा होते हुए जीव मोक्षो को प्राप्त कर सकता है पर बाल तप से वह देव गति आदी को प्राप्त करते हुए नियम से सं इंसारम्रदी का ही कारण बनता वहां जब बाल तब कहा गया है उस बाल तब करते समय जो निरजरा के भी दोभेद आचर भगवन्त बताते हैं सवीपाक अविपाक और अकाम निरजरा यह अकाम निरजरा का साधन बाल तब होने के कारण से नियम से वह कर्मों की प्रचुर मा विपाक आने के अलावा मुख्यता से तपों के द्वारा कर्मों को नश्ट करना ये जो अविपाक निर्जरा है वह अविपाक निर्जरा बाल तब से नहीं होती वह अकाम निर्जरा याने जो काम की नहीं है ऐसी अकाम निर्जरा निर्जरा तो होगी पर वह मोक्ष मार्ग क या मोक्ष के लिए कारेकारी नहीं है प्रयोजन भूत नहीं है इसलिए वह बाल तपके द्वारा जो जीव कर्मों की निर्जरा कर रहा है वह एक तरफ निर्जरा भी कर रहा है पर दूसरी तरफ कर्मों का आस्रों बंध भी करते हुए संसार वद्धी का कारण कर रहा है इसल जो चार आराधना आचर भगवन्तों ने बताई है, चार आराधना में सम्मेक दर्शन, सम्मेक ज्ञान, सम्मेक चारित्र के उपरान सम्मेक तप भी आनिवारे हैं, सम्मेक तप से निर्जरा करते हुए मुक्ष जा सकते हैं, पर बाल तप से वह अकाम निर्जरा होने से संसा करवलती ही ही होगी यही आपके लिए समयक समाधा अगले विकल्प के लिए बानपूर उतर प्रिद्श से हमारे सामने हैं स्रीमती राजुल सिंगही जो कि अपना समीचिन विकल्प परम पूझमने स्री के समख चरप रहे हैं स्रावक के लिए दान और पूझा यह परम आवश्सक आचर भग्वन बदा दे और जहां स्रावक के लिए दान और पूझा के व्यक्षान होती है उन दान पूजा के समय में आचर भगवंत का उनको आवश्चकों में समावेश करने का मांत्र और मांत्र एक यही अभिप्राय है कि शरावक अपनी लोभ कशाय को दूर करेगा। चाहे दान देने का समय हो चाहे भगवान अरहंत की पूजा अभिशे करने का आउचित क्यों ना। उन प्रतेक अवसर पर व्यक्ति को यह शरावक को मांत्र और मांत्र अपनी लोभ कशाय का विशर्जन करना ही अनिवारी होता है। जैसे स्वयम की जो द्रव्य होती है चाहे दान में हो चाहे अरहंत की पूजा में हो जो लोभ कशाय का विशर्जन करने के लिए दान पूजा कही गई है परिपूर्ण रूप से मांत्र और मांत्र स्वयम के द्रव्य से ही दान देना और स्वयम के द्रव्य से ही अरहंत वहाँ दान पूजा सावक के आवश्चकों में अभिप्रेत है किंचित भी वर्तमान में जो यह व्यवस्था बनी हुई है कि मंदिर में द्रव्य रखी हुई है चाहे सुखी रखी हो हम उसे उठा के साप करके या प्रासुक करके प्रयोग कर रहे है या कई मंदिरों में तो ये भी विवस्था होती है पहले से ही द्रव्य की थाली सजा के रखी है उठाया हमने विचड़ाया और हम घराया ये किंचित भी आगमोक्त क्रिया नहीं है जहां भी दान पूजा की व्याख्या है मैं पुना पुना इस बार को जोर दे के कह रहा हूँ मात्र स्वेम के द्रव्य का ही दान स्वेम के द्रव्य की से ही पूजा होती है अन्य किसी का दान अन्य किसी के द्रव्य से पूजा किंचित भी नहीं होती आचर भगवन तो इतना कठोर शब्द कहते है अगर भोजन करने के लिए नहीं है तो दूसरे से मांग कर भोजन तो कर लेना पर भगवान की पूजा करने के लिए अगर द्रव्य नहीं है तो कुवे से पानी खेच कर मात्र पानी चड़ाना पर कभी भी दूसरे के द्रव्य से पूजा, दूसरे के द्रव्य से दान किंचि भी करने योगे नहीं है क्योंकि आप भले ही मंदिर की विवस्था के दो समाज की विवस्था के दो या किसी अन्य प्रकार से कोई भी बहाना आप दे देना पर ये बात समझना द्रव्य जिसकी है उस द्रव्य का पुण्य उसी जीव को लेगेगा आपका कुछ भी द्रव्य लगा नहीं था आपकी लोब कशाय नहीं हुई थी इसलिए आपको उस द्रव्य चड़ाने का आपको उस दान देने का फल किंचित भी मिलने वाला नहीं है दान की भी व्याक्या करते हुए आचर भगवन कहते है स्वस्याति सरगोदानम स्वयम के द्रव्य को स्वयम के और दूसरे के उपकार के लिए जो दिया जा रहा है वास्तों में वही दान दान है उजमतिकी कही गई है वहां भी अगर हम दान दे रहे है द्रव्य चड़ा रहे है दूसरे का द्रव्य दूसरे का बरतन सब कुछ समाज का मंदिर का मेरा क्या लगा और जब तक मेरा कुछ नहीं लग रहा है तब तक मुझे पुर्णे नहीं मिल रहा है भगवान मंदिर के, पानी मंदिर का, थाली मंदिर की, द्रव्य मंदिर का, और मोक्ष फल प्राप्ताय, आपका ही द्रव्य आप कमने रुपा में तीस वहमा फल किसे मिलेगा। हमें फल नहीं मिल सकता, फल अगर हमें चाहिए तो हमें स्वयम की द्रव्य, स्वयम के द्वारा प्रासुप करते हुए, स्वयम के दारा उस्तरा सुधी करण करते हुए, वही द्रव्य भगवान के लिए, गुरु के लिए चड़ाने योग है, दान करने योग है, क्योंकि फ परतमान में वस्तरभी मंदिर के बरतनभी मंदिर के सब कुछ मंदिर का ही लग रहा है मुझे पुन्य मिलने वाला नहीं है। अगमोक्त नहीं है। पर वही दान और पूजा के निवित्त से चावल वही धो रहे हो तो वहाँ आप उन क्रियाओं को करते समय पुढ़ने की प्राप्ती कर रहे हैं माली ने बनाए हुई या पुजारे ने बनाए हुई धाली द्रव्य का अगर आप प्रयोग कर रहे हो तो ये पक्का मानना जो विवेक आपके पास है द्रव्य शुद्धी करते समय वह विवेक उस पुजारी माली आदी के पास नहीं होता जितने बुद्धी पुर्वक विवेक पुर्वक आप द्रव्य का सुधन करते हो उतना विवेक पुर्वक वह पुजारी नहीं करता क्योंकि उसे पचासो थालिया बहुत सारा द्रव्य एक साथ धोना होता है कई स्थानों पर हमने भी आखों से देखा आपने भी देखा होगा बनी बनाई थाली में भी कई बार मरे हुए तिरूले मिलते वह मरे हुए तिरूले अगर द्रव्य में है और वैसी द्रव्य हम चड़ा रहा है एक तो दूसरे की द्रव्य फिर अशुद्ध द्रव्य फिर स पुछे हमें कितना पुन्य और पाप स्वैम को मिल रहा है इसलिए एक विवेक पुर्वक स्रावक की जो क्रिया कही गई है जो स्रावक के लिए विवेक और क्रियावान कहा गया है उस विवेक को पहले हम याओं को करते रहे इसलिए आगम के परिपेक्ष में मंदिर में की व्यवस्था रूप रखी गई द्रव्य किंचिद भी आगमोकत क्रियाउं से चड़ाने योगे नहीं है हाँ कही विश्मता में हम कही ऐसे स्थान पहुँचे है किसी तिर्थक शेत्र में जहां हमारी कोई व्यवस्था नहीं है या कुछ अन्य कारणों से वहाँ हम नहीं चड़ा पा रहे हैं तो कवचित कदाचित समझ सकते हैं पर हम घर में रह रहे हैं और बहां सब कुछ व्यवस्था कर रहे हैं तो उतने द्रव्य की भी सामगरी की व्यवस्था भी हमें स्वयम को ही करनी होगी भले ही आप कह सकते हैं कि हम उतने पैसे वहां डाल रहे हैं पर मात्र पैसे डालने से वह द्रव्य की सुध्धी करण आदी का विवेक नहीं होने के करण हम वहां पाप का ही आसरों कर रहे हैं पुर्णे प्राप्त नहीं कर पारे हैं इसलिए हम यातरा करने भी जाते हैं तो बहुत सारे कपड़े, बहुत सारे भोजन की सामगरी जब ले जा सकते है, तो चंद सामगरी, द्रव्य, बादाम, आदि हम अवश्य ही ले जा सकते है, या वहां भी खरिद कर अपने ही द्रव्य से भगवान की पूजा, अपने ही द्रव्य से मुनियों को दान आदि किया जा सकता है दूसरी की द्रव्य का पुर्ण्य हमें नहीं मिल सकता इसलिए आगम के परिपेक्ष में आप समाज मंदिर में रखी हुई द्रव्य का गरहन ना करते हुए स्वेम की विवेक से क्रिया करते हुए स्वेम का द्रव्य दान और पूजा में लगाए तो ही स्वेम को पु इसा कोई नियामक नहीं है कि दो तितियां अगर एक साथ पढ़ रही है तो हम व्रत नहीं कर सकते इसा कोई सर्वता विधान आगम में नहीं है पहली बात तो हमें उन तितियों के निमित्त से ये समझनी होगे कि जहां पर दो तितिया चाहे अश्टमी नौमी हो सप्तमी अश्टमी हो या अन्य किसी प्रकार से भी अगर वह दोनों तितिया एक साथ आ रही है तो वहां पर य ये देखना आवर्शक है कि कौन सी तिति कितने समय के लिए है क्योंकि उन तिति के अनुसार ही उसको व्रतों में ग्रहन करना या नहीं करना आदी सब कुछ हमें समझना अनिवारे हुआ कर जैसे अश्टमी सुह है और दो पर से नौमी प्रारम हो रही है या अन्य और भी क इतने घडी तक वह तिति शेश है उसको समझने के बाद ही उस सिति का निरधारन गिया जा बहुत सारे पंचान और बहुत सारे कैलेंडरों में उसके निमेत्त से व्रतों के तितिया और सिति का काल आदी दिया जाता है उसके आपेक्षा से अगर हम एकासन आदी व्रत कर र है कि आज अश्टमी हो सकती है या दोनों तिति मिलकर है आप उस दिन भी व्रत करोगे तो भी उसमें कोई दोस नहीं होता है क्योंकि गणना तो हमें अपने हिसाब से करनी है तितिया तो उन ग्रह नक्षत्रों का जो संक्रवन होता है गमना गमन होता है उनके हिसाब से बन किंचिद भी दोश नहीं है जितना करेंगे उतना अधिक फल हमें प्राप्त होगा इसलिए उन बातों का तितियों का कम बहगट आधी का विकल्प छोड़ते हुए जिस दिन हमें यह प्रतित हो रहा है क्योंकि क्रमसिव तितिया आएंगी और तितियों में हमने आगे कम रहते समिचिन्वि कल्पों का समय समय आधान इसकार करम को पारस टीवी चैनल YouTube और Facebook के माध्यम से इसका प्रसारण होता है प्रति जिन 4 बजे YouTube पे पांच बच के 13 मिनिट एविंफ फेजबूक पे इसका प्रसारण Facebook के ID से शुपरववाज या स्टमन सुपरव सागाजी मह अगर आप इस कारेकरम से जुड़ना चाहते हो, आपके उतने मन में उतने वाले विकल्पों को शांत करना चाहते हो, तो नीचे स्क्रोल पे पट्टी पे जो नंबर चल रहा है, आप उसके वाट्शाप के माद्यम से आडियो मेसेज या टेक्स मेसेज से अपना विकल्प हम भेज सकते हो, sammet.samadhan.gmail.com मैं मौनिश्री सूपरप सागाजी एवा मौनिश्री पनत सागाजी महराज को बारंबार प्रणाम करता हूँ, और उनको यही विनंती करता हूँ कि कासिस ऐसे ही हम पे बना रहे, नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू. हुआ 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 हाज आए, पर उनको दो कपी कास्तू.